फ्री Subscribe कीजिए jawabi baba चैनल को और बेल आइकन को दबाएं, रोज़ पाएं ऑसम नॉलेज वीडियोस।
दोस्तों तो अब इलेक्शन ऑलमोस्ट ख़त्म पर हैं, ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके हैं और 23 तारीख को इसके रिज़ल्ट आने वाले हैं। तो ऐसे टाइम पे मेरे पास कुछ सवाल, वैसे तो ज़्यादा आते नहीं हैं, लेकिन जो कुछ सवाल आए हैं उसमें से एक जो बहुत ज़्यादा बार लोगों ने मुझसे पूछा है कि इलेक्शन वोट्स की काउंटिंग कैसे होती है। EVM से हर जगह आजकल वोट पड़ते हैं। आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी में अगर आपने वोट करा होगा तो आपने भी EVM पे वोट किया होगा। तो आज के वीडियो में बहुत ही छोटे समय में 2 से 3 मिनटों में मैं आपको समझाता हूँ कि ये जो काउंटिंग का जो प्रोसेस है, वोटों की गिनती होती कैसे है। आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज के ज़माने में India में जहाँ पर भी वोट्स हो रहे हैं वो हो रहे हैं EVM के थ्रू। EVM पे जब आप वोट देते हैं, जब मशीन में आप जाके बटन दबाते हैं, तो अगर आपने ध्यान दिया होगा वहाँ पर दो मशीन तो आपको दिखाई देती हैं। एक तो वो मशीन जिसको ballot unit कहते हैं, जिस पे आप बटन दबाते हैं, जिस पे जो सारे के सारे चुनाव चिन्ह हैं, जितने भी कंटेस्टेंट्स हैं, आपको उनकी फ़ोटो दिखती है, उनका चुनाव चिन्ह दिखता है, आप एक बटन दबाते हैं, उसको कहते हैं ballot unit. इसके साथ ही एक और मशीन उसके बराबर में रखी होती है, उसको बोलते हैं vvpat। उसमें जब भी आप बटन दबा के वोट देते हैं तो उसमें आपको एक स्लिप दिखती है शीशे के अंदर कि आपने जिसको भी वोट दिया है उसकी स्लिप आपको दिखती है, और उसके बाद 7 सेकंड के बाद वो स्लिप कट के नीचे गिर जाती है। उस मशीन को जिसमें लाइट जलती है, आप उसमें स्लिप देखते हैं, उसको कहते हैं vvpat unit.
उसके थ्रू आप ये वेरीफाई कर सकते हैं कि जिसको आपने वोट दिया वोट उसी को गया है या नहीं गया, उसको बोलते हैं vvpat। इसके साथ ही एक तीसरा यूनिट होता है, तीसरी मशीन होती है जिसको बोलते हैं cu, control unit. वो आपको नज़र नहीं आती है, वो उस रूम में जो भी मॉनिटर सुपरवाइजर होता है उसके पास वो मशीन रखी हुई होती है। Control unit के अंदर सारा डेटा ट्रांसफ़र होता है, वो EVM से यानी कि ballot unit से कनेक्टेड होती है। जब आप वोट दबा के अपने उम्मीदवार को वोट देते हैं, बटन दबा के वोट देते हैं, तो वो सारा का सारा डेटा Control Unit में जाता है। इन तीन मशीन्स का यूज़ होता है, इन तीन मशीन्स को यूज़ करके वोटिंग होती है। इस तरीके से आप देख सकते हैं एक votes counting का जो रूम होता है वो इस तरीके से दिखता है। अलग अलग टेबल पर सारी के सारे कंट्रोल यूनिट्स होते हैं और एक सुपरवाइज़र होता है जिसको कि RO बोलते हैं काउंटिंग रूम में, वो उस रूम का सुपरवाइज़र होता है और अलग अलग टेबल पे सारे के सारे कंट्रोल यूनिट्स की काउंटिंग की जाती है। जैसा कि मैंने कहा कि कंट्रोल यूनिट लिमिटेड वोट्स ही ले सकता है, यानी कि 2 से 3 हज़ार उसकी लिमिट होती है, उससे ज़्यादा वोट्स उसमें नहीं आते हैं। यानी कि बहुत ज़्यादा, क्योंकि India इतना बड़ा देश है, बहुत सारे वोट्स होते हैं, तो बहुत ज़्यादा कंट्रोल यूनिट्स का यूज़ होता है वोट्स को कैप्चर करने के लिए, और इसीलिए इतने बड़े तामझाम की ज़रूरत है ताकि उन सब अलग अलग कंट्रोल यूनिट्स के वोट्स को काउंट करके कंसोलिडेट किया जा सके। जब elections ख़त्म हो जाते हैं तो ये सारे के सारे कंट्रोल यूनिट्स को वोट्स की काउंटिंग के लिए vvpat की ज़रूरत नहीं है, ballot unit की ज़रूरत नहीं है जिसमें आप बटन दबाते हैं, सिर्फ कंट्रोल यूनिट की ज़रूरत होती है। उस ballot unit को उससे अलग रख दिया जाता है, vvpat को उससे अलग कर दिया जाता है और कंट्रोल यूनिट्स को एक सील्ड बॉक्स में बंद करके जिस जगह भी वोट्स की गिनती होनी है वहाँ पर पहुँचा दिया जा सकता है। एक से ज़्यादा जगह हो सकती हैं अलग अलग शहरों में।
कंट्रोल यूनिट्स को एक सील्ड बॉक्स में ट्रांसफ़र किया जाता है और ये ध्यान रखा जाता है कि उसकी जो सील है वो टेम्पर्ड ना हो। अगर वो टेम्पर्ड होती है तो उस कंट्रोल यूनिट की गिनती नहीं होती है, उसको इंस्पेक्शन के लिए आगे फॉरवर्ड कर दिया जाता है। कंट्रोल यूनिट के अंदर जो भी वोटर्स का डेटा है, जो भी वोटिंग का डेटा है, वो डिलीट तब तक नहीं हो सकता जब तक ballot unit को, यानी कि जो बटन वाली मशीन है, जब तक उसको उससे कनेक्ट ना किया जाए। यानी कि वोट्स की काउंटिंग के बाद भी वो डेटा उसमें सेफ रहता है, ताकि आगे जाके अगर उस डेटा की ज़रूरत पड़े किसी तरीके के वेरिफिकेशन के लिए, ऑडिट के लिए, तो वो डेटा हमेशा उसमें सेफ रहता है। हर टेबल पर एक काउंटिंग सुपरवाइज़र और एक काउंटिंग असिस्टेंट होता है, जिसकी देख रेख में उस टेबल पर जितने भी कंट्रोल यूनिट्स इकट्ठा हुए हैं उन सबके वोट्स काउंट होते हैं। उस कंट्रोल यूनिट में आप जैसे कि देख सकते हैं स्क्रीन पे एक रिजल्ट का टोटल का बटन होता है, जिसको बारी बारी से दबाने पे आपको जो भी डेटा उसमें सेव है, या जैसे कि कितने वोट उस काउंटिंग मशीन में एंटर्ड हुए हैं, लॉग हुए हैं, वो आपको दिखाई देता है। सारे कंटेस्टेंट्स का डेटा नंबर के रूप में सेव होता है, यानी कि कंटेस्टेंट का नाम इसमें नहीं होता है। मान लीजिए अगर 15 उम्मीदवार हैं तो कंटेस्टेंट 1, कंटेस्टेंट 2, इस तरीके से उनको कितने वोट पड़े ये बारी बारी आप देख सकते हैं। और ये जो कंटेस्टेंट का सीक्वेंशियल नंबर होता है, नंबर 1, नंबर 2, ये ऑब्वियसली हर CU में सेम होता है। ये एक लॉग बना हुआ होता है कि कंटेस्टेंट नंबर 1 जो है वो कंटेस्टेंट नंबर 1 ही है, चाहे वो बीजेपी हो या कोई आप हो, वो थ्रू आउट the country वो नंबर सेम रहता है। काउंटिंग के वक्त कंट्रोल यूनिट में देखा जाता है कि कंटेस्टेंट नंबर 1 को कितने वोट मिले, कंटेस्टेंट नंबर 2 को कितने वोट मिले, और इस तरीके से जो उनका वोट है, जो उनका वोट काउंट है, उसको लॉक किया जाता है, रिकॉर्ड किया जाता है। और फिर जितने भी throughout the country control units में वोटिंग हुई है, उनसे उन सारे कंटेस्टेंट को जितने भी वोट मिले उनको कंसोलिडेट किया जाता है। और इस तरीके से टोटल वोट कंटेस्टेंट वाइज कितने कितने लोगों को मिले ये पता लगता है और पूरे पोल का रिजल्ट फिर पब्लिक किया जाता है। तो ये आप स्क्रीन पे देख सकते होंगे, कुछ इस तरीके का वो बॉक्स होता है जिसमें कि कंट्रोल यूनिट को सील किया जाता है। कंट्रोल यूनिट कुछ इस तरीके का दिखता है जिसमें आप देख सकते हैं कि उसके अंदर जो कंट्रोल्स हैं, जो बटन्स हैं, वो भी सील्ड पैक होते हैं, प्रॉपरली सील्ड होते हैं, उनको किसी भी तरीके से टैम्पर नहीं किया जा सकता। अगर किया जाता है तो वो टेम्पर प्रूफ कहने का यहाँ पे मतलब है कि अगर आप उसको टेम्पर करेंगे, खोलने की कोशिश करेंगे, तो जो भी उस पर सील है उसको देख के पता लग जाएगा कि उसको टेम्पर किया गया है। कंट्रोल यूनिट को इस तरीके से ऑन किया जाता है। ऑन करने के बाद उसमें इस तरीके से आप दोनों लाइट्स जलती हुई देख सकते हैं। EVM is on का मैसेज उस पर डिस्प्ले हो जाता है। फिर वो आपको दिखाता है कि उस कंट्रोल यूनिट में कितने अलग अलग कैंडिडेट्स का डेटा सेफ है। जैसे कि इस स्क्रीनशॉट में ये एक टेस्ट किया गया था कंट्रोल यूनिट पे votes counting से पहले, तो इस वक्त ये दिखा रहा है कि 8 कैंडिडेट्स का डेटा इसमें सेव्ड है।
इस तरीके के बटन उस पर अवेलेबल होते हैं जिसमें रिजल्ट का बटन दो बार दबाने से वो एक एक करके रिजल्ट कंटेस्टेंट वाइज दिखाने लग जाता है। तो इस तरीके से ये पोल रिजल्ट दिखाता है। Total number of candidates 8, total polls यानी कि टोटल वोट उसमें कितने सेव हैं अलग अलग कंटेस्टेंट को, टोटल वोट से दिखा रहा है 101 वोट्स इस मशीन में पड़े हैं। कैंडिडेट नंबर 1 को 6 वोट पड़े, कैंडिडेट नंबर 3 को 8 वोट पड़े। तो अलग अलग कंट्रोल यूनिट्स में सीक्वेंशियली सारे कैंडिडेट्स का डेटा सेव होता है। जो vote counting के लिए जो असिस्टेंट और सुपरवाइजर होते हैं वो सारे के सारे सीक्वेंशियल कैंडिडेट के डेटा को कंसोलिडेट करते हैं काउंटिंग के बाद, और इस तरीके से ये पोल्स का रिजल्ट काउंट करके लोगों में पब्लिक किया जाता है। तो दोस्तों ये था छोटा सा वीडियो वोट्स की काउंटिंग कैसे होती है इसको समझने के लिए। अगर पसंद आया तो इसको लाइक भी कर दीजिए, Subscribe भी कर दीजिए। इस तरीके के क्यों क्या कैसे वाले वीडियोस मैं अपने चैनल पर बनाता रहता हूँ। मुलाकात होगी अब आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।